Good morning students students आपके सब्जेक्ट English grammar में हमने आपके चैप्टर वन टू सिक्स पढ़ लिए हैं। आज हम पढ़ेंगे आपका चैप्टर सेवन जिसका नेम है जेंडर्स। जेंडर्स को पढ़ने से पहले मैं आपको एक बार समझा दूँ कि जेंडर होता क्या है। स्टूडेंट्स, जैसे कि आपने पढ़ा था, हमने आपके हिंदी व्याकरण में भी पढ़ा था पुरुष और स्त्री के बारे में, मतलब ऐसे वर्ड्स जिनसे हमें पता चले कि ये किसी बॉय के बारे में है या किसी गर्ल के बारे में है ये वर्ड। तो ऐसे जो वर्ड आते हैं उनको हम क्या कहते हैं, वो किसमें आएंगे, वो किसमें बताते हैं हमें, जेंडर बताते हैं। वो जेंडर मतलब लिंग होता है, मतलब कि कोई कोई भी नाम है अगर, तो उस नाम से हमें क्या पता चलेगा कि किसी लड़की का नाम है या किसी लड़के का नाम है, या कोई भी वर्ड है तो कि वो लड़क लड़के के लिए यूज़ किया गया है या लड़की के लिए यूज़ किया गया है, हमें उसका वैसे पता चल जाता है। थोड़ा हम आपको आप पढ़ेंगे तब आप और क्लियर हो जाएगा आपको ये चीज़। तो देखिए, देखते हैं इसकी पहले डेफिनेशन छोटी सी। Noun words can be divided into masculine, feminine, common and neuter gender. Noun words, noun words हमने क्या पढ़े थे, ऐसे वर्ड्स होते हैं जो नाम होते हैं, किसी का भी कोई नाम है तो उसको हम नाउन बोलेंगे इंग्लिश में। तो ऐसे शब्द जो किसी का नाम है कैन बी डिवाइडेड, उनको हम कर सकते हैं डिवाइडेड। किसमें कितने में डिवाइड कर सकते हैं उनको, फोर उसके काइंड हम बता सकते हैं, जैसे masculine, feminine, common and neuter gender. अब ये मैस्क्यूलाइन, फेमिनाइन, कॉमन और न्यूटर जेंडर क्या होते हैं आगे पढ़ेंगे तब हमें धीरे धीरे सब पता चलेगा। There are four kinds of genders. Genders के फोर काइंड्स होते हैं, जैसे इसमें दिया हुआ है A masculine and feminine gender, है ना। तो ये दो तो हमें यहाँ पे दे दी गए हैं, मैस्क्यूलाइन और फेमिनाइन। इनमें हम देखते हैं मैस्क्यूलाइन और फेमिनाइन क्या चीज़ है, ऐसी कौन से जेंडर होते हैं। A noun that denotes a male is said to be the masculine gender. A noun that denotes a female is said to be the feminine gender. ऐसे संज्ञा शब्द या ऐसे नाउन जो किसको डिनोट करती है, क्या दर्शाती है कि कोई भी जो है शब्द वो पुरुष के लिए यूज़ किया गया है तो उसको हम क्या कह देते हैं, फेम मैस्क्यूलाइन जेंडर कह देंगे हम। अगर किसी मेल के लिए, मेल मतलब पुरुष होते हैं, जैसे आपके पापा हैं, आपके भाई भैया हैं, आपके दादाजी हैं, इस तरह से जो भी आते हैं जेंट्स, जैसे जो कोई भी बॉय आता है ना, मतलब उसको हम क्या कहते हैं, मेल में उसको हम लेते हैं, तो वो हमारा कौन सा जेंडर हो जाता है, मैस्क्यूलाइन जेंडर।
आगे है आपका a noun that denotes a female is said to to be the feminine gender. और ऐसी नाउन जो किसको डिनोट करती है, किसके बारे में हमें बताती है, फीमेल के बारे में, मतलब कि वो हमारी मम्मा के लिए हमने यूज़ किया है या हमारी सिस्टर के लिए यूज़ किया है, किसी गर्ल के लिए हमने वो वर्ड यूज़ किया है, तो वो क्या हो जाएगा हमारा फेमिनाइन जेंडर हमारा हो जाएगा। देखिए students, look at the following sentences and pictures. यहाँ हमें जो सेंटेंस दिए गए हैं वो हमें देखने हैं और ये पिक्चर भी हम देख के समझेंगे। देखिए जैसे फर्स्ट में हमें दिया है यहाँ, Ravi is a boy, Ravi एक लड़का है। He is my brother, वह मेरा भाई है। सेकंड में आपको दिया है Kanika is a girl, Kanika एक लड़की है। She is my sister, वह मेरी बहन है। तो boy and brother are the names of males. तो यहाँ जो हमें ये वर्ड दिए हैं बॉय और ब्रदर, किसके नेम है, किसके नाम है, ये मेल के नाम है, मतलब ये किसी लड़के के लिए हमने यूज़ किए हैं, किसी बॉय के लिए हमने इनको यूज़ किया है। Girl and sister are the names of females. और ये जो है गर्ल एंड सिस्टर, ये वर्ड हमने किसके लिए यूज़ किए हैं, फीमेल के लिए, मतलब किसी लड़की के लिए हमने इसको इनको यूज़ किया है। Boy and brother are of the masculine gender. तो ये क्या है हमारे बॉय और ब्रदर क्या हो गए हमारे मैस्कुलाइन जेंडर हो गए। Girl and sister are of the feminine gender. और गर्ल और ये सिस्टर जो वर्ड आया है ये क्या है हमारा फेमिनाइन जेंडर है ये। ऐसे ही बहुत से जैसे नाम होते हैं, गर्ल्स के भी नाम होते हैं, कल्पना, मीनाक्षी, उर्मिला, कविता, सरिता। तो ये क्या है, ये किस इन नामों से हमें क्या पता चलता है कि ये किसी लड़की के नेम है। तो ये क्या हो गए हमारे, कौन से जेंडर हो गए ये हमारे फेमिनाइन जेंडर हो गए। और जैसे आकाश, सूरज, बादल, ये इस तरह से जैसे यहाँ रवि दिया गया है, ये ऐसे नाम किसके हैं, बॉय के नाम होते हैं। तो ये हमारा कौन सा जेंडर हो गया इसका, मैस्कुलाइन जेंडर। नेक्स्ट है आपका, दो जेंडर तो हमने इसमें पढ़ ही लिए हैं, मैस्कुलाइन और फेमिनाइन। नेक्स्ट है आपका कॉमन जेंडर। कॉमन जेंडर क्या होते हैं, a noun that can denote both a male और and a female is the common gender. ऐसे नाउन, ऐसे वर्ड्स जो दोनों के लिए हम यूज़ करते हैं, एक लड़की के लिए भी हमने यूज़ कर लिया और एक लड़के के लिए भी यूज़ कर लिया, उसे हम क्या कहेंगे, कॉमन जेंडर कहेंगे। जैसे टीचर, टीचर जो वर्ड है ये अगर आपकी कोई मैम है तो आप मैम के लिए भी यूज़ करोगे, और अगर आपके कोई सर हैं तो सर के लिए भी आप टीचर का, टीचर वर्ड का यूज़ करोगे। फ्रेंड, फ्रेंड में गर्ल भी हो सकती है और बॉय भी हो सकता है। बेबी, बेबी भी कोई छोटा बच्चा है, अगर वो लड़की है और लड़का है, दोनों को हम बेबी बोलते हैं। तो कॉमन ये वर्ड हमने यूज़ किया है, एक सामान्य शब्द हमने यूज़ किया है।
स्टूडेंट, स्टूडेंट गर्ल के लिए भी हम you, student use करते हैं और बॉय के लिए भी हम स्टूडेंट वर्ड यूज़ करते हैं। नेबर, नेबर में हमारे अगर हमारे कोई मतलब अगर लेडी है, कोई औरत है, कोई महिला है हमारे पड़ोस में रहने वाली, वो भी उसके लिए भी हम नेबर यूज़ करेंगे, नेबर वर्ड यूज़ करेंगे। और अगर कोई जेंट्स है वो तब भी नेबर वर्ड यूज़ करेंगे। कॉमन वर्ड्स हम ऐसे यूज़ करते हैं, are of the common genders. तो ये हमारे क्या है, कॉमन जेंडर्स हैं। अब देखिए इसके एग्जाम्पल आपको यहाँ दिए गए हैं। Look at the following sentences and pictures. देखिए, Mister Rastogi is a doctor. Mister Rastogi, ये यहाँ पे हमें देखिए एक जेंट, जेंट की हमें इमेज दी है, एक जेंट्स की इमेज दी है हमें यहाँ पे, पुरुष है ये एक, और हमने इसके लिए क्या वर्ड यूज़ किया है, डॉक्टर। इधर देखिए, Mrs Rastogi is a doctor, और यहाँ ये लेडी है, इनके लिए भी हमने कौन सा वर्ड यूज़ किया है, डॉक्टर। तो दोनों के लिए हमने कॉमन वर्ड यूज़ किया है, दोनों डॉक्टर हैं तो डॉक्टर डॉक्टर ही यूज़ किया है, ऐसा कोई शब्द अलग से इनके लिए यूज़ नहीं किया है। तो ये जो शब्द आया है, ये वर्ड जो आया है डॉक्टर, ये हमारा क्या हो गया, कॉमन जेंडर हमारा हो गया ये। देखिए, the word doctor can stand both for Mister Rastogi and Mrs Rastogi. ये जो वर्ड आया है डॉक्टर, ये हम दोनों के लिए हमने हमने यूज़ कर सकते हैं, हम इनके लिए भी और इनके लिए भी। Thus the word doctor is of the common gender, और इसीलिए जो वर्ड है ये डॉक्टर, ये क्या हो गया हमारा, कॉमन जेंडर ये हमारा हो गया है।